मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार आज आपसे मन की बाद एक ऐसे समय कर रहा हूँ जब कोरोना हम सभी के धैरिय, हम सभी के दुख बरदास करने की सीमा की परिशा ले रहा है बहुत से अपने हमें असमय छोड़ कर चले गए हैं। कोरोना की पहली वेव का सभलता पूर्वक मुकाबला करने के बाद देश होसले से भरा हुआ था, आत्मविश्वास से भरा हुआ था, लेकिन इस तुफान ने देश को जगजोर दिया हैं। साथियों, बीते दिनों इस संकट से निपटने के लिए मेरी अलग-लग सेक्टर्स के एक्सपर्स के साथ, वेशेजग्यों के साथ लंबी चर्चा हुई हैं। इस समय हमें इस लड़ाई को जीतने के लिए एक्सपर्स और वेज्ञानिक सलहा को प्रात्फिक्ता देनी हैं। राज सरकार के प्रयत्तों को आगे बढ़ाने में भारत सरकार पूरी शक्ती से जुटी हुई हैं। राज सरकारे भी अपना दाईतों निभाने की पूरी कोशिश कर रही हैं। साथियों कोरोना के खिलाब इस समय बहुत बड़ी लड़ाई देश के डॉक्टर और हेल्थ वरकर्स लड़ रहे हैं। पिछले एक साल में उन्हें इस बिमारी को लेकर हर तरह के अनुभव भी हुए हैं। हमारे साथ इस समय मुंबई से प्रसिद्ध डॉक्टर सशांग जोसी जुड रहे हैं। डॉक्टर सशांग जी को कोरोना के इलाज और इस से जुड़ी रिसर्च का बहुत जमिनी अनुभव हैं। वो इंडियन कॉलेज अब फिजिशन के डीन भी रह चुके हैं। आईए बात करते हैं डॉक्टर सशांग से। नमस्कार डॉक्टर सशांग जी। नमस्कार सर। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे आप से बात करने का अवसर मिला था। आपके विचारों की पश्ता मुझे बहुत अच्छी लगी थी। मुझे लगा देश के सभी नागरिकों को आपके विचार जानने चाहिए। जो बाते सुनने में आती हैं उसी को मैं एक सवाल के रूप में आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। अप लोग इस समय दिन रात जीवन रक्षा के काम में लगे हुए हैं। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आप सेकंड वेव के बारे में लोगों को बताएं। मेडिकली ये कैसे अलग हैं और क्या-क्या सावधानी जरूरी हैं। धन्यवाद सर, ये दूसरी बाढ़ आई है, ये तेजी से आई है। तो जितनी पहली बाढ़ती उससे ये वाइरस ज्यादा तेज चल रहा है। लेकिन अच्छी बात ये है कि उससे ज्यादा रफ्तार से रिकवरी भी है। और मुत्युदर काफी कम है। इसमें 2-3 फरक है। पहली तो ये युवावों में और बच्चों में भी थोड़ा दिखाई दे रहा है। उसके जो लक्षण है, पहले जैसे लक्षण थे, सास चड़ना, सुका खासी आना, बुखाराना, ये तो सब है। पर उसके साथ थोड़ा गंद जाना, स्वाथ चला जाना ये भी है। और लोग फुड़े भाईबीत हुए है, भाईबीत होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। 80-90 प्रतिशद लोगों में इसमें कोई भी लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। ये म्यूटेशन होते रहते हैं, जैसे हम कबड़े बदलते हैं, वैसे वाईरस भी अपना रंग बदल रहा है। और इसलिए बिल्कुल डरने की बात नहीं है। और ये वेव पो हम पाल कर देंगे। वेव आती जाती है, और ये वाईरस आते जाते रहता है। तो यही अलग-अलग लक्षने हैं और मेडिकली हमको सतर करेना चाहिए एक 14 से 21 दिन का ये COVID का टाइम टेबल है इसमें वैद्य की असे लाग लेना चाहिए डक्र शसांक मेरे लिए भी आपने जो अनालेसिस बताया बड़ा इंटरस्टिंग है मुझे कई चीठियां मिली है जिसमें ट्रिट्मेंट के बारे में भी लोगों की बहुत सी आशंका है कुछ दवाओं की मांग बहुत जादा है इसलिए मैं चाहता हूँ कि COVID के ट्रिट्मे लोग बहुत देरी से चालू करते हैं और अपने आप बीमारी से दब जाएंगी ये भरोसे पे रहते हैं और मोबाइल पे आने वाले बातों पे भरोसा रखते हैं और अगर सरकारी डी हुई सूचना का पालन करें तो ये कटनाई का सामना नहीं आता है तो COVID में जो ट्रिट पराणवायू जो आक्सीजन है वो देरी जन का मोनेटरिंग करते हैं पल्स का मोनेटरिंग करते हैं उखार का मोनेटरिंग करते हैं उखार बढ़ जाता है तो कभी-कभी पैरसितमाल जैसी दवाई का इस्तमाल करते हैं और अपने डॉक्टर से संपर करना चाहिए जो moderate COVID हो वो देना पड़ता है और इसके लिए छोटे-छोटे इलाज है लेकिन अक्सर क्या हो रहा है कि एक नई experimental दवाई है जिसका नाम है Remdesivir ये दवाई से एक चीज़ जरूर होती है कि अस्पताल में 2-3 दिन कम रहना पड़ता है और clinical recovery में थोड़ी से उसकी एड़ होती है ये जो हस्पताल में भरती होते है और डॉक्टर जब बताते तब ही लेना चाहिए तो ये बहुत जरूरी है सब लोगों को समझना हम प्राणायम करेंगे हमारे शरीर के जो लंग से उसको थोड़ा एक्सपांड करेंगे और जो हमारी खून पतली करने वाली जी injection आती है जिसक पीछे दोड़ने की कोई जरूरत नहीं है सर अपने पास अच्छे इलाज चालो है प्राणवाई ऑक्सीजन है वेंटिलेटर की भी सुहिया है सब कुछ है सर और कभी-कभी ये दवाई यदि मिल जाती है तो योग ये लोगों में ही देनी चाहिए तो इसके लिए बहुत पैदा हो है और इसलिए ये स्पश्टिकरन देना चाहता हूं सर कि अपने पास वर्ल्ड की सबसे बेस्ट ट्रिट्मेंट अवेलेबल है आप देखेंगे कि भारत में सबसे अच्छा रिकवरी रेट है आप यदि कंपेर करेंगे यूरोप के लिए अमेरिके वहाई से भी ह हमारे हागे ट्रिट्मेंट प्रोटोकॉल से मरीज ठीक हो रहे सर। आप उनसे फोन से संपर करके सलहा लीजिए मैं देख रहा हूँ कि हमारे बहुत से डॉक्टर खुद भी जिम्मेदरी उठा रहे हैं कई डॉक्टर सोशल मीडिया के जरिये लोकों को जानकारी दे रहे हैं फोन पर वाटसेप पर भी कांसिलिंग कर रहे हैं कई हॉस्पिट अनिया है मेरे साथ स्रीनगर से डॉक्टर नावीद नजिर शा जुड रहे हैं डॉक्टर नावीद स्रीनगर के गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर हैं नावीद जी अपनी देखरेक में अनेकों कोरोना प्रेशन्स को ठीक कर चुके हैं और रमजान के इस पवि उन ही से बात करते हैं नावीद जी नमस्कार नमस्कार सर डॉक्टर नावीद मन की बात के हमारे स्रोताओं इस मुश्किल समय में पैनिक मैनेजमेंट का सवाल उठाया है आप अपने अनुबहों से उन्हें क्या जवाब देंगे देखे जब कोरोना शुरू हुआ तो रश ही वो समझते थे शायद कोविड का इन्फेक्शन किसी को हो जाता है तो एक डेथ सेंटेंस माना जाएगा ये और ऐसे ही जो हमारे हस्तालों में डॉक्टर रसाहवान या पैरेमेडिकल स्टाफ काम करते थे उन में भी एक खोफ का माहौल था कि हम इन पेशिंस को कैसे फेस करें तो हम भी सेफ रह सकते हैं और हमारा जो बाकी मस्ताफ है वो भी सेफ रह सकता है और आगे-ागे जब भी हम देखते के तो ये मरीज जो कुछ लोग बिमार थे कुछ एसिंटमेटिक थे याने कि हमें कोई बिमारी के कोई लक्शन नहीं थे हमने देखा कि करीब करीब 95 95% से ज़्यादा जो मरीज हैं वो खुद विदाउट इनी मेडिकेशन भी ठीक हो जाते हैं तो वक्त जैसे गुजरता गया तो लोगों में जो कोरोना का एक डर था वो बहुत कम हो गया आज की बात जो हम ये सेकंड वेव जो इस ताइम हमारी आई है इस कोरोना में इस ताइम भी हमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है इस मौके पे भी हम अगर जो प्रेटेक्टिव मेजिर्स हैं जो एसोपीज हैं अगर उन पे हम अमल करेंगे जैसे मास्क पहनना हैंड सेंटाइजर का यूज करना इसकी अलावा फिजिकल डिस्टन्स मेंटेन करना या सोशल गैधरिंग हम अवाइड करें तो हम अपना रोजमर्रा का काम भी बखो भी जबा सकते हैं और इस ब्मारी से प्रोटेक्शन भी पा सकते हैं डक्र नावे जब करोना का इट्फेक्शन सामने आया तब से आज तक हमारे पास अभी कोविड नाइटीन के अगेनेस्ट कोई एफेक्टिव ट्रीटमेंट अवैलिबल नहीं है तो हम इस ब्मारी को फाइट दो ही चीज़ों से का सकते हैं एक तो प्रोटिक्टिव मेजर और हम पहले से ही कह रहे थे कि अगर कोई एफेक्टिव वैक्सीन हमारे पास आए तो वो हमें इस ब्मारी से निजात दिला सकता है और हमारे मलत में दो वैक्सीन इस टाम अवैलिबल है कोवेक्सीन है, कोवेशील्ड है जो यहीं पे बना हुआ वैक्सीन है और कंपनीज भी अपनी जो उन्होंने ट्राइल्स की हैं तो उसमें भी देखा गया है कि इसकी एफेक्सी जो है वो 60% से जादा है अगर हम जमो कश्मीर की बात करें हमारी यूटी में अभी तक 15 से 16 लाग तक लोगों ने अभी ये वैक्सीन लगाया है हाँ, सोशल मीज़े में काफी इसके जो मिसकंसेप्शन या मित्स इसमें आये थे कि यह यह साइड इफेक्स हैं अभी तक हमारे जो भी यहाँ पे वैक्सीन लगे है तो कोई ग्रॉस हमने कोई एडवर्स एफेक्ट नहीं देखा है हाँ, और दूसरी बात लोगों में ये भी आशंका थी कि कुछ लोग आफ्टर वैक्सिनेशन यानि वैक्सीन टीका करन के बाद पॉजिटिव होगे इसमें कमपनी से ही गाइड लाइन इसलिए जो भी ये मिस्कंसेप्शन हैं वैक्सीन के बारे में वो हमें दिमाग से निकालने चाहिए और जिस जिस की बारी आई क्योंकि एक में से हमारा पूरा मुल्क में जो भी अठारा साल से जायत के उमर के हैं उनको वैक्सीन लगाने का प्रेक्रम शुरू होगा तो लोगों से अपील यही करेंगे कि आप आए वैक्सीन लगवाए और आपको भी प्रेटेक्ट करें और औरहाल हमारी सोसाइटी और हमारी कमिनिटी इससे प्रेटेक्ट हो जाएगी कोविड नैटीन के बहुत बहुत धन्वाद और आपको रमजहान के पवित्र महिने की बहुत बहुत शुपकामना है साथियों करोना की इस संकट काल में वैक्सीन की अहमियत सभी को पता चल रही है इसलिए मेरा आग्रह है कि वैक्सीन को लेकर किसी भी अफ़ा में न आए आप सभी को मालूम भी होगा कि भारत सरकार की तरफ से सभी राज्य सरकारों को फ्री वैक्सीन भेजी गई हैं जिसका लाब 45 साल की उम्र के उपर के लोग ले सकते हैं अब तो एक मैश से देश में 18 साल के उपर के हर व्यक्ति के लिए वैक्सीन उपलब्द होने वाली हैं अब देश का कॉर्परेट सेक्टर कम्पनिया भी अपने कर्मचारियों को वैक्सीन लगाने के अभियान में भागीदारी निभा पाएगी मुझे ये भी कहना है कि भारत सरकार की तरफ से मुप्त वैक्सीन का जो कारकम अभी चल रहा है वो आगे भी चलता रहेगा मेरा राज्यों से भी आग रहे कि वो भारत सरकार के इस मुप्त वैक्सीन अभियान का लाप अपने राज्य के जादा से जादा लोगों तक पहुँचाएं साथियों हम सब जानते हैं कि बिमारी में हमारे लिए अपनी अपने परिवार की देखभाल करना मानसिक तोर पर कितना मुश्किल होता है लेकिन हमारे अस्पतालों के नर्सिंग स्टाप को तो यही काम लगाता कि इतने ही मरीजों के लिए एक साथ करना होता है यह सेवा भाव हमारे समाज की बहुत बड़ी ताकत है नर्सिंग स्टाप द्वारा की जा रही सेवा और परिश्रम के बारे में सबसे अच्छे से तो कोई नर्सी बता सकती है इसलिए मैंने राइपूर के डॉक्टर बी आर अम्बेड कर मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल में अपनी सेवाएं दे रही सिस्टर भावना दुरूव जी को मन की बात में आमत्रित किया है वो अनेकों कोरोना मरीजों की देखभल कर रही है आईए उनी से बात करते हैं मन की बात सुनने वालों को आप जुरूर ये बताईए कि आपके परिवार में इतनी सारी जिम्मेवारियां इतने सारे मल्टी टांस्क और उसके बाद भी आप कोरोना के मरीजों के साथ काम कर रही है कोरोना के मरीजों के साथ आपका जो अनुभव रहा वो जुरूर बेश्वासी सुनना चाहेंगे क्योंकि सिस्टर जो होती है नर्सिस जो होते हैं वो पेशन के सबसे निकट होती है और सबसे लंबे समय तक होती है तो वो हर चीज़ को बड़ी बारिकी से समझ सकती है जी बताइए जी सर्थ मेरा टोटल एक्सपीरियंस कोविड में सर्थ टू मन्द का है सर्थ हम 14 डेस ड्यूटी करते हैं और 14 डेस के बाद हमें रेस्ट दिया जाता है फिर दो मैंने बाद हमारे ये कोविड ड्यूटी रिपीट होता है सर्थ जब सबसे पहले मेरी कोविड ड्यूटी लगी तो सबसे पहले मैं अपने फैमिली मेंबर्स को ये कोविड ड्यूटी की बात शेयर करी यह मई की बात है और मैं यह जैसे ही मैंने शेयर किया सब के सब डर गए घबरा गए मुझे कहने लगे कि बेटा ठीक से काम करना एक एमोशनल सिच्वीशन था सर बीश में जब मेरी बेटी मुझे पूछी ममा आप कोविड ड्यूटी जा रहे हो तो उसमें बहुत ही ज्याद से मिली सर तो वो उनसे और जादा घबराए हुए थे कोविड के नाम से सारे पेशन इतना डरे हुए थे सर कि उनको समझ में ही नहीं आ रहा था कि उनके साथ क्या हो रहा है हम आगे क्या करेंगे हम उनके डर को दूर करने के लिए उनसे बहुत अच्छे से हेल्दी एंवा जो की बहुत ही कठीन है पीपी किट को पहन करकी ड्यूटी करना यह बहुत तफ था हमारे लिए मैंने दो मन की ड्यूटी में हर जगा 14-14 दिन ड्यूटी किये वार्ड में आईशियू में आईसुलेशन में से याने मिला कर तो आप एक साल से इसी काम को कर रही है यह सर वह हम जाने पेशन के बारे में और उनका स्टिग्मा दूर की एक सर कई लोग ऐसे थे सर कि जो कोविट की नाम से ही डरते ही वह सारे सिंटम्स उन में आते थे जब हम हिस्त्री लेते थे उनसे लेकिन वह डर की कारण वह अपना टेस्ट नहीं करवा पाते थे तो हम उनको समझ आती थी तो ऐसा एकडो किस हमने देखा सर और ऐसा भी नहीं कि हर एक एज ग्रूप के साथ काम किया सर हमने जिसने चोटे बच्चे थे महिला पुरुष बुजर्ग सारे तरह की पीशन के सर उन सबसे हमने बात करी तो सब ने कहा कि हम डर की वज़ा से नहीं आपाएं तब जो भी प्रोटोकॉल से उसी फॉलो की दिए बस हम इतना उन्सिक कर पाएं सर भावना जी मुझे बहुत अच्छा लगा आप से बात करकर करके आपने काफी अच्छी जानकारिया दी हैं अपने स्वयम के अनुभव से दी हैं तो जुरूर देशवासियों को इसे एक पोज जारो लाखो भाई भेन बख खुबी अपना कर्तवे निभा रहें यहम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेना है आप अपने स्वास्त पर भी खुब ध्यान दीजिए अपने परिवार का भी ध्यान रखिए साथियों हमारे साथ इस समय बैंगलूरू से सिष्टर सुरेखा जी भी जुड़ी हुए है सुरेखा जी केशी जंडरल हॉस्पिटल में सीनियर नर्सिंग ओफिसर है आए उनके अनुभव भी जानते हैं नमस्ते शुरेखा जी I am really proud and honored sir to speak to Prime Minister of our country So Rekhaji, you along with all fellow nurses and hospital staff are doing excellent work. India is thankful to you all. What is your message for the citizens in this fight against COVID-19? Yes sir, being a responsible citizen I would really like to tell something like please be humble to your neighbors and early testing and proper tracking help us to reduce the mortality rate And moreover, please if you find any symptoms, isolate yourself and consult nearby doctors and get treated as early as possible So community need to know awareness about this disease and be positive, don't be panicked and don't be stressed out. It worsens the condition of the patient We are thankful to our government, proud to have a vaccine also. I am already vaccinated. With my own experience I wanted to tell the citizens of India No vaccines provides 100% protections immediately. It takes time to build an immunity Please don't be scared to get vaccinated. Please vaccinate yourself There is a minimal side effects and I want to deliver the message like stay at home, stay healthy Avoid contact with the people who are sick and avoid touching the nose, eyes and mouth unnecessarily Please practice physical distancing, wear mask properly, wash your hands regularly and home remedies You can practice in the house. Please drink Ayurvedic khada, take steam inhalation and mouth galling every day and breathing exercise So you can do it. And one more thing, last and not least, please have a sympathy towards frontline workers and professionals We need your support and cooperation. We will fight together. We will get through with the pandemic. This is what my message to the people Thank you, sir. Thank you, sir Thank you sir इसे बनाए रखना है साथियों डॉक्टर्स और नर्सिस टाप के साथ साथ इस समय लेब टेक्निशन्स और एंबुलेंस ड्राइवर्स जैसे फ्रंट लाइन वर्कर्स भी भगवान की तरह ही काम कर रहे हैं जब कोई एंबुलेंस किसी मरीज तक पहुंती है तो उने एंबु के बारे में देश को जरूर जानना चाहिए मेरे साथ अभी ऐसे ही एक सञ्जन है सेमान प्रेम बर्मा जी जो की एक अमिलेंस ड्राइवर है जैसा कि इनके नाम से पता चलता है प्रेम बर्मा जी अपने काम को अपने कर्तव्य को पूरे प्रेम और लगन्द counसे करते है आप अपने कारे के बारे में रविस्तार से बताईए आपका जो अनुभव है वो भी बताईए मैं केट्स एंबुलेंस में ड्राइवर की पोस्ट पे हूँ और जैसी कंटोल हमें एक टैप पे कोल देता है एक सो दो से जो कोल आती हम मूव करते हैं पेशन्ट के पास हम पेश करने के लिए कहते हैं जो भी ऑस्पिडल में हम जल्दी से जल्दी उनको ड्रोप करते हैं आपको तो वैक्षिन की दोनों डोज लगई होगी बिल्कुल सर तो दूसरे लोगों को वैक्षिन लगवाए है इसके लिए आपका क्या संदेश है सर बिल्कुल सभी को ये डोज और अच्छी ही है फैमली के लिए भी अब मुझे मेरी ममी कहती है ये नोकरी छोड़ दो मैंने बोला ममी अगर मैं भी नोकरी छोड़ के बैढ़ जाऊंगा तो सब और पेशेंट को कैसे कौन छोड़ने जाएगा क्योंकि सब इस कुरोना काल में सब भाग रहे हैं सब नोक ये बहुत ही छूने वाली है आपके माता जी को भी मेरा प्रणाम कहिएगा और प्रेम जी मैं आपके माध्यम से ये एम्बूलन्स चलाने वाले हमारे ड्राइवर भी कितना बड़ा रिस्क लेकर के काम कर रहे हैं और हर एक की मां क्या सोचती है ये बात जब स्रोताओं तक पहुंचेगी मैं जुरूर मानता हूं कि उनको भी दूल को छू जाएगी प्रेम जी बहुत बहुत धन्यवाद आप एक प्रकार से प्रेम की गंगा बहा रहे हैं धन्यवाद साथियों प्रेम बर्मा जी और इंजे से हजारों लोग आज अपना जीवन दाओं पर लगा कर लोगों की सेवा कर रहे हैं कोरोना के खिलाब इस लडाए में जितने भी जीवन बच रहे हैं उसमें एंबुलेंस डावर्स का भी बहुत बड़ा योगदान है प्रेम जी आपको और देश भर में आपके सभी साथियों को मैं बहुत बहुत साधुआ देता हूं आप समय प संकर्मिद हो रहे हैं लेकिन कोरोना से ठीक होने वाले लोगों के संक्यावी उतनी ही जादा है गुरुगराम की प्रिती चत्रवेदी जी ने भी हाली में कोरोना को हराया है प्रिती जी मन की बात में हमारे साथ जूट रही हैं उनके अनुभव हम सब के काफी काम आएंगे प्रिती जी नमस्ते मैं ठीक हूं जी सबसे पहले तो मैं आपकी कोविड-19 से सफलता पुर्वक लड़ने के लिए सरहना करूंगा मेरी कामना है आपका स्वास्त और तेजी से बहतर हो प्रिती जी यह सिरफ आपके पुरेवार में आपी का नंबर लगा गी परिवार के और सदेशे भी इसमें फस गए हैं नहीं सर मैं अकेली ही हुई थी अच्छा मैं चाहूंगा आप अपने इस पीड़ा के अबस्था के कुछ अनुभाव अगर साजा करें तो शायद जो स्रोता है उनको भी ऐसे समय कैसे अपने आपको समालना चाहिए इसका मारदर्शन मिलेग जी सर जरूर सर इनिशली स्टेज में मेरे को पहुँआ ज़्यादा लथा जिक मतला बहुत सुस्की आया और उसके बाद मेरे गले में थोड़ी सी खराश होने लगी तो उसके बाद मेरे थोड़ा सा में को लगा कि यह सिंचम्स है तो मैंने इस टेस कराने के टेस कराया का परिवार बज गया है आपके क्विक एक्शन के करण जी सर बाकी सब का भी विबाद में कराया कर बाकी सब नेगेटिव ते मैं ही पॉजिव से पहले मैंने अपने आपको आइसोलेट कर लिया थे रूम के अंदर अपनी ज़रुवत का सारा समान रखके उसको मैं अपने बोजन वगेरा लेती थी उसे मैंने हेल्दी पूर जो कि प्रोटीन रिच डाइट थी वो लिया मैंने मैंने बहुत सारा फ्ल्यूड लिया मैंने स्टीम लिया गार्गिल किया और हॉट वाटर लिया मैंने इन सब चीजों को ही अपने उस जीवन में लेती आई डेली और इ प्रिती जी जब आपका प्रोसेस पुरा हो गया आप संकर से बाहर निकल आई अब आपका टेस्ट भी नेगेटिव आ गया है तो फिर आप अपने स्वास्त के लिए इसके देखभान के लिए अभी क्या कर रही है सर्मैने एक तो योगा बनने किया है ठीक है मैंने काड़ा अभी भी ले रही हूं और अपनी इम्मूनिटी बूस्ट रखने के लिए मैं अच्छा हेल्डी फूड खा रही हूं अभी जो कि मैं बहुत अपने आपको नेग्लेट कर लेती थी उसमें बहुत ध्यान दे रही हूं मैं धनिवाद पृत प्रिती जी आपने जो जानकरी द जैसे आज हमारे मेडिकल फिल्ड के लोग फ्रंट लाइन वरकर्स दिन रात सेवाकारियों में लगे हैं वैसे ही समाज के अन्य लोग भी इस समय पीछे नहीं है देश एक बार फिर एक जुट होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ रहा है इन दिनों मैं देख रहा हू कोई कॉरंटाइन में रह रहे है परिवारों के लिए दवा पहुचा रहा है कोई सबजियां दूद फल अधि पहुचा रहा है कोई एम्विलन्स की मुप्त सेवाए मरीज्यों को दे रहा है देश के अलग लग कौने में इस चुनोती पुन समय में भी स्वयम से भी संगठ देखी जा रही है कोई नियमों का सक्ति से पालन करते हुए लोग अपने गाउं की कोरोना से रक्षा कर रहे हैं जो लोग बाहर से आ रहे हैं उनके लिए चाही व्यवस्ताइब भी बनाई जा रही हैं शहरों में भी कई नव जवान सामने आये हैं जो अपने क्षेत्र में कोरोना के केस न बढ़ें इसके लिए स्थानिय निवासों के साथ मिलकर प्रयास कर रहे हैं यानि एक तरब देश, दिन रात अस्पतालों, वेंटिलेटर्स और दवाईयों के लिए काम कर रहा हैं तो दूसरी और देश्वासी भी जी जान से कोरोना की चुनोते का मुकाबला कर रहे हैं ये भावना हमें कितनी ताकत देती हैं, कितना विश्वास देती हैं, ये जो भी प्रयास हो रहे हैं, समाज की बहुत बड़ी सेवा है ये समाज की शक्ती बढ़ाते हैं मेरे पहले देशवासियों आज मन की बात की पूरी चर्चा को हमने कोरोना महामारग पर ही रखा क्योंकि आज हमारी सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता है इस बिमारी को हराना आज भगवान महावीर जैनती भी है इस अफसर पर मैं सभी देशवासियों को शुबकामनाई देता हूँ भगवान महावीर के संदेश हमें तप और आत्मसंयम की प्रेणा देते हैं अभी रमज्यान का पवित्र महिना भी चल रहा है आगे बुद्ध पुर्णिमा भी है गुरु तेग बहदूर जी का चार सोवा प्रकास परव भी है एक महत्वपुन दीन पोची से बोईशाक टेग और जैनती का है ये सभी हमें प्रेणा देते हैं अपने कर्तवय को निभाने की एक नागरिक के तौर पर हम अपने जीवन में जितनी कुसलता से अपने कर्तवयों को निभाएंगे संकट से मुक्त होकर भविश के रास्ते पर उतनी ही तेजी से आगे बढ़ेंगे इसी कामना के साथ मैं आप सभी से एक बार फिर आगरह करता हूं कि वैक्सिन हम सब को लगवाना है और पूरी सावधानी भी रखनी है दवाई भी कड़ाई भी इस मंत्र को कभी भी नहीं बूलना है हम जल्द ही साथ मिलकर इस आपदा से बहार आएंगे इसी विश्वास के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार करो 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 कर दो कर दो करना कर दो जल्द है जहते हम जल्द है दो हम जल्द कर दो हम जल इस नहीं है बहुत और भी रखना है कि यह है कर दो değil झाल झाल